समयते हैं आपके अगर हम अपने एजुकेशन सिस्टम को बेटर नहीं करते या हमारा एजुकेशन सिस्टम बेटर नहीं होता तो क्या हम किसी भी मुलक का किसी भी दूसरे मुलक का मुकाबला कर सकते हैं नहीं हम कभी भी नहीं कर सकते हैं जब तक हमारा एजुकेशन सिस्टम जो है वो नहीं ठीक होगा हम कभी भी किसे भी दूसरे मुलक से या नहीं को कभी भी competition नहीं करेंगे हम पीछी आजेंगे अगर मैं बात करूँ हम अपने पडोसी मुलक किसी भी मुलक की बात कर लें अफगानिस्तान की बात कर लें चाइना की किसे कहा सकती है? नहीं नहीं, यह मैं परूफ से कहा सकता हूं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर चांद यूनिवर्स्टीज हैं, वहां पाइजियर सर्च मैंने की वी है, जिसकी वज़ा से मैं आपको कहा रहा हूं. यार वहां पर तो एजुकेशन सिस्टम इतना बुरा है, कि वह पाकिस्तान से भी बुरा यहां के लोग समझते हैं? नहीं, यह आपको किसी ने गल्त गाइड किया है, मैं अजिर सर्चर आपको बता रहा हूं, कि पाइंट सो तरासी यूनिवर्स्टीज हैं इंडिया में, और इंडिया का एजुकेशन सिस्टम हमारे से बहुत इंडिया के बारे में और उनके तालिमे निजाम, और उनके एजुकेशन सिस्टम और उनके डिवलमेंट के बारे मिए क्या जानते हैं? तरकी यह क्या पाकिस्तान से ज्द गर्वारे से बात नहीं है? दो नहीं मानता. है जिस के वजह से पाकिस्तान के पैलिट भी बोहत अच्छ है जैसे आपको अभी नंदन का पता है तो क्या हुआ था उसके साथ घेसे हवाले से अगर मैं बात करूं डिवेलेमेंट के लेहासे तर्की के लेहासे अगर मैं बात करो तरक्षी पाकिस्तान में जादा हो रही है ना इंडिया में तो होई निरिमाब तो गुर्बत जादा नहीं यह बैसिकली यह बात है कि जो इंडिया है ना उसका एग्रिकल्चर सेक्टर जो है वो भी हमारे से बेतर है वहां जिदी जो टेक्नियालोजी लेकर आ रहे हैं यानि पता स्यू की मीटिंग ओर रही है इंडिया में इसका मुझे ने मैटिया क्या हमारे मिनिस्टर्स को जाना चाहिए बिल्कुल जाना चाहिए जाएंगे तो जैसे कुछ बात करेंगे तो जो हो सकता है कि दोनों मुवालक के अंदर मुहबत बढ़ जाया और तिजारत हो तो मैं पफची ठोड़ा पासल में लेकर जाना चाहूँगा कि जितनी भी जगी होई है वो किसे शुरू की है और हमेशे हाथ कौन बढ़ाता है अमन के लिए अगर आपने रिसर्च की है तो अगर आपने अथेंटिक रिसर्च की है तो हमारी ओडिन्स पर देख रही हैं से अ बैकर जब उसे मोग के खानी परड़ती है फिर हारवान जाता है। लेकर पाकिस्तान की यह है कि पाकिसान मेशा अमन चाहा। इसकी बेतरी मिसाल आपके पास वह इमरान कि है। कि इमरान हाने कितनी दफ़ा मुदी जो प्राइम मिनिस्टर है उससे बात करने की कोशिश की ते लेकर उसने नहीं गी लेकर बाद में जब अभी नंदन पकड़ा गया फिर वही सुला करनी पड़ी सर अगर जंगे उन्होंने शुरू की है तो सारी जंगे जीते भी तो वही होंगे नहीं नहीं बेसिकली यह है कि पाकिस्तान 1965 में भी जीता था इकहतर में पाकिस्तान बदकिस्मिसी सी आर गया लेकर अगर 65 पे जीता था तो सेयल खोट के मुकाम के ओपर इंडिया के टैंक आ यहां पर तो यह ऐसा होना चाहिए था कि हमारे जो टैंक थे वो देलिम के अंदर मिलने चाहिए थे यह कहीं नहीं सच्छा है आपको दूसरी तरफ नहीं नजरा रही है नहीं मुझे नहीं आ रही है कि जब इंडिया ने जंग का इरादा किया तो पाकिसान के नौजवानों क पाकिसान के जो नौजवान सके अधर एक जजबह था लड़ाई का लेका अज हमारे पास दवचा क्यों क्यों करते हैँ और अज लडाई की बारे में क्यों करते हैं हम सिर्फ एटीमी को के बारे में बात क्यों कि ऐखा में सबसे पहले को जाएगा इंडिया तो चान पे भी पहुंच चुका वाई उससे भी आगी जा चुका मैं आपको बेसिकली यह बताओं कि यह पाकिसान जो है ना इसके करप्ट तरीन माफिया जो यह निके इसनों ने हर सर नहीं सर मैं यहां पर कहाना चाहूंगा आपने कहा कि लड़ाई के जजबा हमारे जवानों में बहुत जादा है तो हमारे जवानों में सर आप एजुकेशन का जजबा भी डाले ना नरेंदर मोदी ने बात की थी पिछली दिन उनका बयान बड़ा वाइरल हुआ इंटरनेट के उपर उस नरेंदर मोदी ने कहा कि भाई आप आज हो हम आपके साथ जंग करते हैं पाकिस्तान उन्होंने यह नहीं कहा कि हम इंडिया के सरे जंग करेंगे उन्होंने कहा कि हम एजुकेशन पर जंग करते हैं देखते हैं कि कौन जादा आगे बढ़ता है उन्होंने कहा कि आओ हम जंग करेंगे तालीम के उपर उन्होंन जाएं तो आपको बेसिकली बुक मिलेगी नहीं लेकिन इंडिया की बात करूं तो मैंने अपने खुद थीसिज अप लिखे तो मैंने इंडिया से यानि के ऑन-लाइन थीसिस मंगवाएं तो इंडिया का जो एजुकेशन सेक्टर है ना वो हमारे से ज्यादा बेतर है जहां प बिलकुल आप इसकी बाद पर एगरी करता हूं लेकर पाकिस्तान में कुछ यूनिवस्टी जहां बेसिकली सही रिसर्च का काम हो रहा है जैसे कॉम सेट में मैं खुद था तो कॉम सेट में मैंने बहुत कुछ सीका तो प्जाब यूनिवस्टी है उसमें भी बेहतरीन काम क हैं तो ऐसे कंपेर दूसरे इंस्टूइशन से जो यह पिजाब यूनिवस्टी है ना यह बहुत अच्छी यूनिवस्टी और इसका मेरे खाल में टॉप सेवन में नाम आता है पूरी वर्ड में बहुत जबर्दस हो गया कोई मैसिज देना चाहेंगे लाज़ पर जी कौम को? बेसिकली मैं पूरे पाकिस्तान को बलके एजूकेशन पूरी कौम से यही अपील करता हूं कि अपना ज्यातर जो टाइम है ना वो तलीम पर एकस्पैंड करें क्योंकि अगर जब तक कोई भी मुलक है उस वकट तक तरकी नहीं करता जब तक वो तलीम की तरफ तबज़ और हमारा जो शमार है वो दुनिया की बेहतरीन कौमों में हो लिए मैडिसेंस खुद मतलब करता है कंटेरियल मतलब मतलब हो थीचा से अवाग्या से अब दमेने मतलब को थे फट होगे फ टोरह थे हैएं किंश लोंकुद आसाट है नी पिस अंदिने साथ मुंद्ट से अवाग्या लेकिन आता है कर नीहीं मेंuntachn ag r तो अगर इब अवाम को जो मेडिसन आमें लाखों रुपे में महिंगी मेल रही है यहां पर हजारों में और सो रुपे में नहीं मिलेगी ऐसा हो सकता है लिए मुँआरे मुल्क की पलिसी कोई नहीं है किसी फील्ड में में बस ऐसी डंक्ट पर ही काम चार रहे हैं सारे तो हमें इंडिया का इंडिया से मसला तो वह अला की बात है नहीं हम इंडिया को फो कस ना करें हम आपनी गवर्मन्ट को को फो करें जो हम पर बहु जल्लम चर रहा है इंडिया को हमारी этого और जलम कर रहे है थिए हरक साधियात Notre पर सौ वजीर रखे हुए हैं अब दस वजीरों की जरूत है सौ वजीर रखे हुए हैं तो सब जुँए टी-ए-टी-ए अपना सारा वो उनको हर किसम की फिसिल्टी है गैस है बिजली है पट्रॉल है और अवाम पर मगाई का वो मसलत कर रहे हैं दिन बदिन तो यह अपनी कब मिला के माधर ओ लैंड ओ लैंड ओफ लैंड ओ मदर ने आप इसी रिलेटेज़ कोश्चन है अपने मुलग की बात कर ले हमारे मुलक मेडिसन क्यों नहीं है मेडिसन मिल रही है हर कोई ले सकते इन्होंने इंपोर्ट बंद कर दी ती इंपोर्ट और मल्टिनेशनल प्राइस से कुछ होती है, वो एक चीज सो रुपे की है, मैं खुद जानता हूँ, वो दस रुपे की सेल करते हैं, और अवाम को सोखी देते हैं, गौर्म ने कोई चेकन बैलनस नहीं है, वो ड्रग रिस्पेक्टर है, जो भी दूसरे तिसरे फराद है, मिनिस्टी के फराद ह सब को पता है, यह क्या काम हो रहा है, लेकन वो अवाम के लिए कुछ नहीं करते हैं, वो विबस हैं, अवाम विबस हैं सर, यहां पर आपने काँ लिए की मिटिंग होने जा रही है, और हमारे खुँमरान भी जा रहे हैं, यहां था की इन्डिया छाए है, जाना चाहिए, यहां नहीं होगा, बेसिकली बात करने का परपस यह है, जब एक बच्चा होता ना, सर बैय था कलास में दब मेरे साथ मेरे फुपो का बेटा भी कलास वैलो था तो वो जब मुझे अच्छा पढ़ता था तो मा के देख बेटा तेरी फुपो का बेटा इतने अच्छे और करप्शन में जो लीड कर रही है ये तो बात है तो हम इंडिया का हमारा क्या मौजना है इंडिया की फोज सियासते में दाखन नहीं देती इंडिया की फोज फोज खुद ये एक बंदे को लाते हैं फिर उसको अमरिका के कहने पे उसको तबदील करते हैं फिर नए बंदे ले आएंगे हमारी तो प्लिस ही कोई नहीं है हमारी तो कोई प्लिस ही नहीं है हमारे मुलक से जो गाड़ी मैनिफेक्शर कंपनी बड़ी बड़ी कंपनी भी मुलक को चोड़ कर बाहर जा रही है क्या वजवात है? अमेरिका को गालियां देते हैं, यहां पर खड़े होगे, लेकिन अगर आप देखेंगे, तो मुश्किल वक्त में अमेरिका न भी बड़ी मदद की है, हमें डॉलर्स आते हैं, सर आपने रिसर्च की होगी, कि जब पाकिस्तन के अलाद कराब होते हैं, अमेरिका से डॉलर्स जब किसी दो मुलकों की जंग लगती है, तो बीच में, तुम्हीं ने दर्द दिया, तुम्हीं दुआद होगे, पहले हम पे एक जार परसंट मगाई करते हैं, फिर दस परसंट हमें रलीफ देते हैं, तो यह तो कोई बात नहीं, यह नहीं, वह मारा दुश्मन है, वह मार नहीं, मुसल्मनों का दुश्मन है वह, अमरीका, और हम उसके घुलाम बने हुए हैं, अमेरिका ने भी हाद उठा दिये हैं, अमेरिका के अंदर एक इंडियन ओरीजन से तालू रखने वाली लड़की है, जो कि अभी प्राइम मिनिस्टर के लिए अपलाय करने जा रही है अभी next election में वो आएंगी, तो उन्होंने कहा कि सकती से उन्होंने एलान किया है, पाकिस्तान हमी से पैसे लेता है, मुश्किल वकत में हम पाकिस्तान की मदद करते हैं, लेकिन पाकिस्तान के लोग भी जब उनके हला ठीक हो जाते हैं, तो इसलिए पाकिस्तान को देना पन क आपको पता ही है, थोड़ा सा नगाम को घुलाम है, अमरीका जो है, उसके वाले से, तो सारे मुलक उसके पीचे गठा हो गया था, लोग दिल से नफरत करते हैं, नफरत करते हैं, लेकर यह होता है अपने मफाद के लिए दुश्मर से फैदा भी लेना पड़ जाता है, वैसे नफरत करते हैं यह वह जबर दो जिस तरह के सिनेरियो चल रही है मुलक के अंदर क्या समयते है कि आजा पठान के आप लोगों के पाकिस्तान को अजाद करवाने के अंदर बहुत बहुत बड़ा हाद रहा है तो अब पाकिस्तान जब अजाद हुआ है तो ये मुझूद सिनेरियों को देखते हुए क्या फिल करते हो एज़ा पाकिस्तानी एज़ा पाकिस्तान के अंदर रहते हुए असल मेसर 2018 से पहले हमारे काम भी माशालला बहुत अच्छे थे सब कुछ सही था ना ये सारा गड़बल अठारा के बाद हुआ है अठारा के बाद इमरान खान ने बेड़ा घर कर दिया मुलका ठीक है और बाकी गरीब तबाह हो गया है ना गरीब का कोई नहीं पूछता और बाकी जो है ना इन्शालला पीडियम काम करीगी तोड़ा मोका तोड़ा टाइम मिल जाए ना इन्शालला तो आप देख लिए ना इन्शालला मुलक तरकी भी करेगा सब कुछ करेगा इन्शालला जिस तरह के हलाद आप देख रहे हो लेकिन अगर इसी बराक सम्म अपने प्रोसियों मलकों के अधालाद देखें तो वो बहुत ज़दा डिवेलब हो गये हैं आप अफगानिस्तान की बात करलें आप एरान की बात करलें आप इंडिया की बात करलें हम ज़दा तरकी कि करेगा कल मैं फेस्बुक पेक पेज़ देख रहा था कल में फेस्बुक के वीडिया इस वक्षब दुन्या की पांच वी बड़ी मेश्यद बन रही है ठीक है ना बन गया है माशाला से माशालला इसलिए कहेंगे कि बस हो हमारा पड़ोसी है ना और पाकिस्तान की आला थे आप देख ले ना किसी को आटा मिल ले ना किसी को काने पीने के अभी उसामान नहीं मिल रहा बाकी तो छोड़ दे ना यह जो जरूरी चीज़े इनसान के लिए ना यह बहुत मुश्किल हो गई है कसम से क्या आप हमें इंडिया पांची बेड़ी महिशत बन गया इस विज़ है कि वह हमारा पड़ोसी है उससे नफरत भी नहीं कर सकते इस वज़े से तलुगाद अच्छे करने चाहिए मैं कह रहा हूँ बैजान घरीब का सोचो बिजनस का सोचो का रूबार का सोचो लोग किदर पहुंच गए हम आज भी कह रहें इंडिया है और पाकिस्तान हो यह अधर शाने तो को का रहा दो पीना दो रोज़गार दो लोगो को कसम अल्यकि हम बहुत जादा है एकलिए बहुंच लोगोगोर बस अधर हम यह अभू को चोड़ेंगे और बच्छों को बागी तो हम जा रहें इंशालला इदर तो बागी कसम से जिन्दगी अज बहुत जलील हो गई हमारी हम पहले लोगों को देते थे 10 लाग 20 लाग दस थी आजकल कसम से काने पीने केले परेशान है और इस आरा बेड़ हमारा सोचे हम क्या करेंगे यह मेरे दो बई यह भी चले गए दो बईन न तो सीयुाएंु जाते हैं, तो भी मीटिंग होने जाए जा रही है, तो भी जाने लगे हैं